पॉस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरत टिक टोक के बटवारे के साथी भाजपामा विरोध के सवर तेज हो गया है जिंदाबाट के साथी मुर्ताबाद जैसे नारे एक साथ लगने शुरू हो गए है मेरत हस्तनापूर में पार्टी के पूरविधायक गुपाल काली ने मौजुदा विधायक वे राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त दिनेश खटीक के खिलाप मोचा खोल दिया है सोशल मीडिया पर गोपाल काली ने एमर्यादित रप्दोका इस्तमाल करते हुए चैलिंज दिया है कि वे दिनेश खटीक को चनाव नहीं जीतने देंगे वहीं आज मेरट खेत्रे काले पर सिवालखास विधान सबाज खेत्रे के कारिकरताओं ने घोशित प्रत्याशी मनेंदर पाल सिंग का जबरदस्त विरोत किया नारिख बाजी के बीच इन लोग ने साफ कहा कि भारी प्रत्याशी यहां नहीं चलेगा धर शहर विधान सबाज़ेत में भी कामोईश यही हाल है यहां बगावत का जंड़ा बुलंद किया है राज्य मंतरी सुनिल भराला ने वह टिकट के लिए भाग दोड़ कर रहे थे उन्हें डिप्टी चेफ मिनिस्टर दिनेश शर्मा का बेहत करी भी बताय राता है लेकिन वह भी भरालों को टिकट दिलाने में कामियाब नहीं हो पाए आज भराला समर्थकों ने पार्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा आवासपर विरोध प्रदर्शन किया यहाँ पूर प्रदेश अध्यक्ष लक्ष्मिकांत वाजपे के प्रेय रहे कमलदत शर्मा को भाजपने टिकट दिया है इस टिकट की गुस्टना के साथ ही कमलदत शर अर्मा और सच वही जो फार्ट बाट दिखाया अब बात मेरट के सिवाल खास की यहां से भाजपाने कई दलों का स्वाद चक चुके मनेंदरपाल सिंग को चुनावमेदार में उता रहा है आज भाजपा के छित्रे कारेले पर यह महर रहा परद्यासी नहीं चलेगा अरेंद्रिमोती परद्यासे नहीं चलेगा होने वे राज्यमंत्री सुनिल भाराला को टिकट ने मिलने का विरोध करते हुए भाराला समर्थ को ने पार्टी अधक्ष आवास के बाहर नारेवाची की गिन्दावर्जवाद। गिन्दावर् आप्नुल लेकान, एकड़े लितरणे 815 fav shut हम तुमारे साथ है। हस्तनापूर में पूर विधायक गोपाल काली ने बगावत का जंडा बुलंद कर दिया है। हस्तनापूर के बारे में यह भी कहा जाता है कि जिस भी पार्टी का विधायक यहां चुना जाता है उसी की सरकार यूपी में बनती है। बिधान सभा में अच्छी पकड रखने वाले गोपाल काली के इस कदम से भाजपान नेत्रत भी पारिशानी में पड़ गया है। इस खबर में फिलाल इतना ही। आप देखते रहे फास्ट बाइटो टीवे। नमस्कार।